हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं बनाना बताऊंगी sem aalu ki sukhi sabji, जिसको आप भुजिया भी बोल सकते हैं। बहुत ही ढाबे स्टाइल में बनाना बताऊंगी, बहुत ही सुपर एंड डिलीशियस बनती है फ्रेंड्स। तो लास्ट वीडियो में फ्रेंड्स आपने देखा कि मैं सरसों मसाले के साथ बनाना बताई थी आलू बैंगन और मेथी की सब्जी, और इस वीडियो में मैं आलू और सेम की सिंपल सब्जी बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए हमने यहाँ पे आधा किलो लगभग सेम ले लिया है और इसको हम इस तरीके से छीलेंगे। हमें इस तरीके से तोड़ना नहीं है, इसमें इसकी जो रेशे होती है बाल जैसा, उस धागे को हम यहाँ निकाल लेंगे इस तरीके से छील के। देखिए धागा जो हमने निकाल लिया है यहाँ पे, और इसकी छोटी-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसी आकार में हमें हमें इसका कट करना है ताकि जो सब्जी है ना वो अच्छे से बने। तो देखिए हमने छोटे-छोटे पीस में इसको काट लिया है। अब मैं इसको धो लूँगी और यहाँ पे मैं दो आलू ले रही हूँ, उसको भी छील के छोटे-छोटे पीस में कट कर लूँगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने दो आलू ली है जिसको काट लूँगी। देख सकते हैं आलू हमने यहाँ पे काट लिया है और सेम, और इसको भी मैं वॉश कर लेती हूँ। तो आलू और सेम को हम एक साथ ही मिक्स करके धो सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे अलग-अलग धो रही हूँ फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हम इसको पानी से बाहर निकाल लेंगे, धो लेंगे। उसके बाद मैं इसमें आलू भी धो लूँगी।
चलिए फ्रेंड किचन में चलते हैं। तो यहाँ पे हमने
तीन से चार चम्मच सरसों का तेल लिया है और आधा टेबल स्पून मैंने यहाँ पे जीरा लिया है और दो से तीन हरी मिर्च कटी हुई। मैं चटपटी सब्जी बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। और तीन यहाँ पे लाल मिर्च भी ली हूँ, इसको भी मैं छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़कर डाल दूँगी। इससे इसका सब्जी ना बहुत अच्छा लगता है। तो लाल मिर्च आप ज़रूर ऐड करें यहाँ पे तड़के लगाने के टाइम में। और यहाँ पे दो से तीन जो हमने आलू कट करके रखा था ना इस स्पेस में, तो इसको भी फ्राई कर लेती हूँ। आलू को गोल्डन ब्राउन तक हम यहाँ फ्राई करेंगे अच्छे से फ्रेंड्स, ताकि जो है इसका कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे। यह हमें मीडियम फ्लेम पे ही करना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है। अब मैं साथ में यहाँ ऐड करूँगी जो हमने सेम को कट करके रखा था ना छोटे-छोटे पीसेस में, उसको। तो मैं ये ड्राई सब्जी बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। लास्ट वीडियो में आपने देखा था रसे वाली ग्रेवी वाली सब्जी थी, इसमें मैं बिल्कुल सूखी सब्जी बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे तीन से चार मैं यहाँ पे छोटे-छोटे प्याज को फाइन चॉप कर लिया है, वो भी मैं यहाँ डाल रही हूँ। बड़ा है तो आप दो डालें, नहीं तो छोटा प्याज है तो आप तीन से चार डाल सकते हैं।
और इसकी सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, आप इसको पूड़ी या पराठे के साथ खाएँ, बहुत टेस्टी बनती है। लास्ट वीडियो में जो मैंने बनाया था वो राइस के साथ बहुत अच्छा लगता था, लेकिन ये मैं रोटी या पूड़ी के साथ खाने के लिए ड्राई सब्ज़ी बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो इसकी चलिए अब हम बना लेते हैं मसाले की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे दो चम्मच हमने तेल लिया है सरसों का और यहाँ पे दो तेज़पत्ता और एक चम्मच हमने यहाँ लहसुन का पेस्ट लिया है। इसको भी अच्छे से भून लेंगे ताकि जो इसका है ना कच्चापन नहीं रहे। देख सकते हैं इसकी कच्चापन बिल्कुल निकल चुकी है, ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है लहसुन। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो से तीन टमाटर जो चॉप किया हुआ है। देखिए ये फाइनली चॉप की हुई टमाटर है, आप चाहे तो यहाँ पे टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से दो से तीन मिनट तक हम इसको पकाएंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। गरम मसाला हम लास्ट में ऐड करेंगे। इस सारे मसाले को हमें लो फ्लेम पे ही अच्छे से पका लेना है। एक साइड आप ये मसाला रेडी करें और दूसरे साइड आप सेम आलू जो है वो अच्छे से फ्राई होने दें। तो लो एंड मीडियम फ्लेम पे वो उधर फ्राई हो रही है, इधर मैं मसाले का प्रिपरेशन कर रही हूँ। मसाले जो है अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसको सब्जी में ऐड करूँगी। देखिए यहाँ पे मैं इसको ऐड कर दी हूँ और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। ये ढाबे स्टाइल में मैं बनाना बता रही हूँ sem aalu ki sabji फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस बनती है। इस मेथड से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, मुझे पता है कि आपको बहुत पसंद आने वाली है ये सब्ज़ी। तो लीड लगा के हम तीन से चार मिनट के लिए इसको पका लेंगे ताकि जो आलू है अच्छे से पक जाए। तो तीन से चार मिनट हो चुकी है लगभग। मैं इसकी लीड हटा कर देख लेती हूँ फ्रेंड्स कि आलू जो है वो पक गई है या नहीं। तो ऑयल जो है देख सकते हैं इसके साइड से आ गए हैं सब्जी में, तो इसका मतलब है कि सब्जी अच्छे से कुक हो चुकी है। इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे।
और साथ के साथ यहाँ पे आप ऐड करेंगे हरा धनिया कटा हुआ है तो डालें, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और साथ के साथ धनिए का पत्ता। और ये सब्ज़ी बनकर तैयार है फ्रेंड्स। कैसी लगी ये सब्ज़ी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। shanvi ki Rasoi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना फ्रेंड्स।